आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा आप लोग किस तरफ से Paytm में automatic payment सिस्टम को ऑफ कर सकते हैं। नमस्कार, मेरा नाम है विकास और आप देख रहे हैं BIKASH TECH। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, automatic payment सिस्टम ऐसा सिस्टम है, बहुत सारा टाइम में क्या होते हैं ऑटोमेटिक सिस्टम का ऑप्शन आ जाते हैं, आप लोग नहीं कुछ पढ़ते हैं, उसको अलाउ कर देते हैं और एक्सेस दे देते हैं। तो ये क्या होता है आपको पता ही नहीं चलेगा जो कैसे आपका अकाउंट से पेमेंट काट रहा है। कोई पिन देने का कोई जरूरत ही नहीं है, कुछ ओटीपी देने का भी कुछ जरूरत नहीं है, बट आपका अकाउंट से ऑटोमेटिक ये डिडक्ट हो जाएगा पर मंथ, नहीं तो पर फोर्टी डे, जिसका जो कंपनी का जिस तरह से रखते हैं ये सिस्टम, तो इसको कहते हैं automatic payment सिस्टम। तो आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को बहुत ईजी में बता दूंगा कैसे आप लोग Paytm में automatic payment सिस्टम को ऑफ और पॉज कर सकते हैं। तो पहले प्ले स्टोर में जाके लेटेस्ट वर्जन में अपडेट कर लेना है Paytm ऐप को। Paytm ऐप को अपडेट कर लेने के बाद Paytm ऐप ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद इधर आपको पासबुक सेक्शन में चले जाना है। पासबुक सेक्शन में जाएंगे तब आपको पता लग जाएगा जो आपका एक पेमेंट कटा है, बट आप इन्हें ये तो पेमेंट नहीं किए हैं, तो ये पेमेंट क्यों हुआ, किस लिए पेमेंट हो गया है, तो आपको ये चिंता आएगा ना। तो आप इसके ऊपर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद देखिए इसमें ना कोई भी आपको नहीं दिखा रहा है जो ये automatic payment हुआ है क्या क्या हुआ है, तो आपको पता नहीं चल रहा है। तो आपको इसके लिए क्या करना है, इसके लिए आपको क्या करना है, आपका प्रोफाइल पे ऊपर क्लिक करना है। प्रोफाइल पे ऊपर क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, आपको इधर चले जाना है UPI and payment setting. UPI and payment setting में जाने के बाद स्क्रॉल डाउन करना है। इसके बाद इधर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा upi automatic payment, इधर आपको क्लिक करना है। यही वाला है हमारा वाइटल पॉइंट। इसको क्या करना है, इसको आपको ध्यान से देख लेना है जो भाई कौन सा कंपनी जो है हमारा automatic payment सिस्टम से पेमेंट ले रहे हैं। तो ये आपको शायद जान पहचान हो सकता है, नहीं तो आप जान पहचान नहीं भी हो सकता है, कभी भी गलती से हमने कर दिया है। तो इसके लिए आपको ये ठीक ठाक से देखना है। हो सकता है आपका कुछ काम का है, कुछ इंश्योरेंस करके रखे हैं, इसके लिए मंथली रेंट काट रहा है, नहीं तो कुछ मोबाइल वगैरह वगैरह खरीदे हैं इसके लिए काट रहा है। तो ये आपको चेक करना है ठीक ठाक से। इसके बाद देख रहे हैं जो ये हमारा कुछ काम का नहीं है, कुछ दोस्त ने कर रहे थे, तो आप इसको कैसे कैंसिल करेंगे, जस्ट आपको व्यू डिटेल्स के ऊपर क्लिक करना है। व्यू डिटेल्स के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको पूरा डिटेल्स दिखाएगा, ये कैसे पेमेंट करता है, क्या क्या करता है, ठीक है, कौन सा कंपनी है, कौन कंपनी का यूपीआई आईडी क्या है, ये आपको पूरा डिटेल्स बता देगा। और कौन सा बैंक अकाउंट से ये पैसा कट रहा है, Paytm payment बैंक से हमारा पैसा काटे हैं। इसके बाद देखिए दोस्तों, इधर आपको ट्रांजैक्शन हिस्ट्री दिखा देगा। व्यू हिस्ट्री पे आप क्लिक करेंगे ना, कितना बार पेमेंट किए हैं ये सब कुछ दिखाते हैं, ठीक है दोस्तों। अभी मैं आप लोगों को बता देता हूँ तो क्या कैंसिल करना है। देखिए एक है पॉज automatic payment और एक है cancel automatic payment. कैंसिल वाला जो ऑप्शन है आप इसको पूरा इधर से हटा सकते हैं, और पॉज ऑटोमेटिक जो पेमेंट ऑप्शन है ना, इसको आप पॉज कर सकते हैं, कुछ दिनों के बाद अगेन आप चाहे तो इसको एक्टिव भी कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसको कैंसिल करूंगा अभी, तो ये हमारा काम का नहीं है। इसके बाद देखिए, इसके बाद आपको इधर देखिए ऑप्शन मिल जाते हैं cancel automatic payment, ये वाला जो ऑप्शन है ना, इधर आपको क्लिक करना है। जब cancel automatic payment पे आप क्लिक करेंगे ना, तब अपना यूपीआई पिन एंटर करने के लिए बताएगा। शायद ये पिन, ये जो पेज है आपको शो नहीं करेगा। आपका बैंक का जो यूपीआई पिन है वो देने के बाद आपका जो है ये automatic payment सिस्टम बंद हो जाएगा। तो चलिए मेरा पिन दे देता हूँ। देखिए cancel automatic payment, हमारा जो है पेमेंट सिस्टम कैंसिल हो चुका है, अभी से आपका कोई भी पैसा नहीं काटा जाएगा। ठीक है दोस्तों, इस तरह से बहुत इजी में आपका जो automatic payment सिस्टम है चेक कर सकते हैं और इसको कैंसिल कर सकते हैं। वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अच्छा रहिए, नमस्ते।